Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Australia women versus England women ODI World Cup match जो कि खेला जाएगा हैमिल्टन में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से प्लेयर हैं जो नहीं खेलने वाले इस मैच में, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। बात करते हैं वेन्यू की। सो यहाँ पर हैमिल्टन में मैच खेला जाएगा। यूजुअली यहाँ पर एक अच्छा ट्रैक देखने को मिल, मिल जाता है और यहाँ पर शॉर्ट बाउंड्रीज हैं और यहाँ पर थोड़ी बहुत जो असिस्टेंस है वो पेसर्स को भी यहाँ मिल जाएगी। सो एक न्यूट्रल वैल्यू वेन्यू ये आप मान के चलो। और यहाँ पे क्योंकि दोनों टीम्स हैं और अभी स्टार्टिंग है टूर्नामेंट की, सो जैसे आज आपने देखा आज के मैच में भी अच्छा खासा स्कोर देखने को मिला और ये दोनों टीम्स जो है बेस्ट टीम्स हैं टूर्नामेंट की, one of the best teams. So आपको एक अच्छा खासा हाई स्कोरिंग मैच इस मैच में देखने को मिलना चाहिए। अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी डाल दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की प्रोबेबल प्लेइंग 11 की। सो यहाँ पर एशले गार्डन गार्डनर जो हैं, जो टीम के रेगुलर मेंबर हैं, वो ये वाला मैच मिस करती हुई नजर आ जाएंगी। कोविड हो गया उनको। सो यहाँ पर रेचल हेन्स ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी हीली के साथ। मैकलेनिंग है, एलिसा पीरी है, मूनी है, मैग्राथ है, सदरलैंड है, जोनासन है, अलाना किंग है, मेगन स्कॉट और यहाँ पर डार्सी ब्राउन या निकोला कैरी में से कोई आपको एक खेलता हुआ नजर आ जाएगा। बात करते हैं इंग्लैंड की प्रोबेबल प्लेइंग 11 की। सो लॉरेन विनफील्ड ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी टैमी ब्यूमोंट के साथ। यहाँ पर हेदर नाइट हैं, फिर नेट सिवर हैं, एमी जोन्स हैं, डंकले हैं, यहाँ पर वाइट हैं, आप खेलती हुई नजर आ जाएंगी, कैथरीन ब्रंट हैं, एक्लेस्टोन, श्रबसोल और केट क्रॉस आपको खेलती हुई नजर आ जाएंगी। सो यहाँ पर आप Fan2play पर यहाँ पर लीडर बोर्ड चल रहा है, वुमेन लीडर बोर्ड बहुत कम जगह पर आया हुआ है और काफ़ी क्योंकि मैचेस के टाइमिंग इस तरीके के हैं, ये तीन बजे है और सुबह छः बजे है, साढ़े छः बजे है। सो इस तरीके के जो टाइमिंग्स हैं काफ़ी कम लोग यहाँ पर इस पर फोकस करने वाले हैं। सो आप ईजिली लीडर बोर्ड में अच्छी रैंक ला सकते हैं। सो जरूर ट्राई कर लेना, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में है, Fortune रेफर कोड है। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। तो यहाँ पर देखो हेन्स ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी हीली के साथ। सो हीली जो है इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है ग्रैंड लीग के लिए, हमेशा ये कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस रहेगी और ये ऐसी खिलाड़ी है, हार्ड हिटर है, जब चलती है तो ये सेंचुरी भी मार सकती है और नहीं चलेंगी तो ये आते पहली बॉल पर भी आउट हो जाती है। लेकिन ये ग्रैंड लीग के लिए हमेशा आपके लिए बहुत बढ़िया पिक रहेगी, किसी भी मैच में आपको कैप्टन वाली परफॉर्मेंस दे सकती है। सो यहाँ पर अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो और अगर आप रेगुलर ग्रैंड लीग खेलना चाहते हो वुमेन्स मैच में, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया के मैच में, सो हीली पर हमेशा ध्यान रखना, एक आधे एक दो मैच में बड़ी इनिंग खेल जाएंगी, लेकिन इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी क्योंकि सामने जो है एमी जोन्स है जिनका बैटिंग डाउन काफी नीचे है, आप उन्हें कंसिडर जरूर कर सकते हैं, लेकिन हीली जो है इंपॉर्टेंट पिक रहती है ग्रैंड लीग के लिए बहुत बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है। यहाँ पर रेचल हेन्स है, अच्छा खेलती हैं, ओपन करेंगी। यहाँ पर वैसे अगर देखा जाए मूनी जो है वो टी ट्वेंटी में ओपन कर जाती हैं। सो यहाँ पर हेन्स जो है ना, हेन्स आपके लिए डिसेंट पिक है, काफ़ी लोग इनको लेकर आएंगे और ठीक पिक रहेगी अगर चेजिंग करती है। अगर आप फर्स्ट इनिंग में आप चाहो ना रिस्क लेकर अगर ड्रॉप करके आप दूसरा प्लेयर लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन क्योंकि ये ओपन करती है सो एक हल्का रिस्क बन जाता है। बात करें मैकलैनिंग की, सो यहाँ पर इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाली है, कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग में भी अच्छी चॉइस है, ग्रैंड लीग में भी काफ़ी अच्छी चॉइस है, क्योंकि टीम की बेस्ट बैटर है ये और काफ़ी अच्छे रन कर जाती है और लंबी इनिंग खेलती हैं जब भी चलती हैं, सो इंपॉर्टेंट रहती हैं। एलिसा पीरी की बात करें, सेकंड डाउन बैटिंग करेंगी और ओवर करेंगी और one of the best allrounder हैं ये वर्ल्ड में मैं कहूंगा, सो एक इंपॉर्टेंट चॉइस है, स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस है। बेथ मूनी की बात करें, काफ़ी कम लोग ट्राई करेंगे, ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी पिक है। इवन अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो स्मॉल लीग में भी एक डिफरेंशियल प्लेयर का काम कर सकती है, या फिर अगर आप mini grand league twenty five member eleven member इस तरीके की लीग खेल रहे हैं जहां पर थोड़ा रिस्क है और कुछ आप अलग ट्राई करना चाहते हैं, सो उन टीम में आप मूनी को ट्राई कर सकते हैं। मैग्राथ की बात करें, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स दे रही हैं, सो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की यहां पर पेरी के साथ मैग्राथ काफी अच्छी चॉइस बन जाती है। ए सदरलैंड है जो कल का मैच खेल सकती हैं, आपको एक अच्छी ऑलराउंडर देखने को मिल जाती है जो आपको स्लॉग में रन्स भी बनाकर दे सकती हैं और बॉलिंग से विकेट भी निकाल कर दे सकती हैं, एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर का काम करके दे देंगी क्योंकि सिलेक्शन इनका काफ़ी कम है। जे जोनासन की बात करें, टीम के लिए इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, यहाँ पर लोअर ऑर्डर में ये भी बैटिंग करके दे सकती है। देखो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है ना, वुमेन में क्या होता है कि मोस्टली हर टीम में एक से दो प्लेयर ऐसे होते हैं जो अच्छे होते हैं, बाकी सब एवरेज प्लेयर होते हैं। मोस्टली टीम्स ऐसी होती हैं, लेकिन कुछ टीमें ऐसी हैं जिनके सारे ही प्लेयर बहुत वर्ल्ड क्लास हैं और ऑस्ट्रेलिया वो एक कंप्लीट टीम है कि जिनके पास बहुत ही अच्छे, चाहे वो बॉलिंग हो, बैटिंग हो, मतलब बैटर हो या ऑलराउंडर हो, बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर यहाँ और प्लेयर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। सो ये पूरी टीम ही काफ़ी अच्छी है। तो जे जोनासन की बात करें, इंपॉर्टेंट रहती हैं। अलाना किंग जो है, रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा रहा है और विकेट्स निकाल लेती हैं ये, ठीक है, हाई चांसेस है इनके खेलने के और खेलते हैं, सो आपके लिए क्रेडिट सेवर का भी काम करेंगी और एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर का काम करके देती हैं। स्कूट की बात करें, सो टीम के लिए इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, फर्स्ट इनिंग्स में स्पेशली काफ़ी अच्छी आपके लिए चॉइस बन जाती है, सो एक अच्छी ऑप्शन आपके लिए रहेगी। यहाँ पर ब्राउन है और कैरी है, दोनों में से खेल सकता है। अगर कैरी खेलती हैं वो स्मॉल लीग में आप उनको भी कंसीडर कर सकते हैं ब्राउन ग्रैंड लीग के लिए। अब बात कर लेते हैं इस टीम में, जैसा मैंने बताया यार सारे प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन अगर आपको स्मॉल लीग में लेने ही लेने प्लेयर है उनके ऊपर बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर मैगलैनिंग आपकी टीम में होनी ही होनी चाहिए। यहाँ पर हीली है जो इंपॉर्टेंट है, सो हीली, यहाँ पर मैगलैनिंग, एलिसा पीरी को ट्राई करिएगा। वैसे क्रेडिट का इशू आएगा लेकिन फिर भी ट्राई करना है कि एलिसा पीरी आपकी टीम में हो। मैगराथ यहाँ पर जे जोनेसन और यहाँ पर स्कूट, मतलब ये छह प्लेयर तो इंपॉर्टेंट हैं। सो ये कोशिश करें कि आप इनमें से कम से कम पांच प्लेयर तो अपनी टीम में लेकर चलें और एक आधा प्लेयर आप डिफरेंशियल भी ले सकते हैं। बात करते हैं इंग्लैंड की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की। सो यहाँ पर इनके ओपनर को ना ग्रैंड लीग में तो दोनों को ही एक साथ एक टीम में लेकर चलना, क्योंकि ओपनर इनका स्मॉल लीग में भी कोई कंसीडर नहीं कर रहा है। लॉरेन विनफील्ड की बात करें, अच्छी अटैकिंग खिलाड़ी हैं, अच्छा क्रिकेट खेलती हैं, इनकंसिस्टेंट हैं, बहुत ज़्यादा नहीं चलती हैं, लेकिन जब चलती हैं अच्छी इनिंग खेल सकती हैं और ये ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी। आप ग्रैंड लीग में ना इंग्लैंड के दोनों ओपनर को लेकर चलना, क्योंकि दोनों को ही काफ़ी कम लोग लेकर आ रहे हैं। बात करते हैं टैमी ब्यूमोंट की, काफ़ी अच्छी ओपनर है। देखो बैटिंग एवरेज भी आप इनका देख लो तिरालीस का है, जो काफ़ी अच्छा माना जाता है मेंस क्रिकेट में भी। सो ये तो वुमेन्स क्रिकेट में तो और अच्छा है ये एवरेज। सो यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन सिलेक्शन काफ़ी कम है। अगर आप इनको लेते हो ये आपको four member seven member easily win करा सकती है अगर ये चल जाती हैं। सो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी। हैदर नाइट की बात करें, टीम की बेस्ट जो बैटर है वो हैदर नाइट है और वनडे में काफ़ी इंपॉर्टेंस इनकी बढ़ जाती है, क्योंकि ये मेग लैनिंग की तरह टिक के खेलती हैं और अच्छी लंबी इनिंग खेल सकती हैं और ज़रूरत आने पर बॉलिंग कर सकती हैं। जैसा आज आपने देखा डॉटिन जो है नौ मैचेस से पिछले बॉलिंग नहीं करी, लेकिन आज क्रूशियल सिचुएशन पे डॉटिन को ओवर मिला, एक्सपीरियंस को प्रेफरेंस दी गई। सो वहां पर उस केस में ऐसे ही हैदर नाइट को कभी भी अगर ऐसा मौका मिल जाता है, मतलब कि जैसे पार्टनरशिप हो गई अच्छी खासी और विकेट नहीं गिर रहे हैं, तो हैदर नाइट आके आपको ओवर करके दे सकती है। या एंड में कभी कोई ऐसी सिचुएशन आ गई जहां पे एक्सपीरियंस की ज़्यादा जरूरत है, सो हैदर नाइट बॉलिंग कर सकती है। लेकिन ये बैटिंग ही इतनी अच्छी कर लेती हैं, अगर बॉलिंग ना भी करें तो भी आपके लिए मस्ट हैव पिक बन जाती है। नेट सीवर की बात करें सो स्मॉल लीग में जो बेस्ट ऑप्शन रहेंगे इस मैच के कैप्टन वाइस कैप्टन के, वो है नेट सीवर, मैग्राथ और पेरी। यहाँ पर नेट सीवर अगर इंग्लैंड की पहले बॉलिंग आती है सो बेस्ट चॉइस रहेगी कैप्टन की, क्योंकि अपने कोटा के ओवर भी करेंगी, प्लस इनकी बैटिंग भी आ जाएंगी और बैटिंग भी काफी शानदार बैटर है ये, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस बन जाती है। एमी जोन्स है जो इस फॉर्मेट में लोअर ऑर्डर में या मिडिल ऑर्डर कह लो कि इसमें खेलती है, थर्ड डाउन ही बैटिंग करेंगी। ये खिलाड़ी अच्छी हैं, लेकिन अगर हीली खेल रही हैं तो हीली का ऐसा रहता है यार, जब वो चलती है ना बड़ी नहीं खेल जाती हैं। सो बड़े पॉइंट्स अगर आप हीली की प्रेफरेंस में अगर आप जॉन्स लेकर जा रहे हो सो एक काफ़ी बड़ा रिस्क बन जाता है, लेकिन आप दोनों को ट्राई कर सकते हो क्योंकि जॉन्स जो है बैटर भी अच्छी हैं, प्लस आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट्स दे सकती हैं यहाँ पर अच्छे। डंकली की बात करें, ग्रैंड लीग में ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, रिसेंट फॉर्म अच्छा है लेकिन बैटिंग काफ़ी नीचे करती है। सिमिलरली डैनी वाइट की वाइट की बात करूं, ये टी ट्वेंटी में ओपन करती हैं और काफ़ी अच्छा क्रिकेट खेलती हैं, ज़रूरत आने पर ये भी बॉलिंग कर सकती है, लेकिन यहाँ पर वनडे मैच में काफ़ी नीचे बैटिंग करती है। हाँ, उस केस में अगर आप आउट एंड आउट आपको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया वन साइडेड विन करेगा, उस केस में आप ग्रैंड लीग में क्या कर सकते हो कि टॉप ऑर्डर ड्रॉप करके आप यहाँ पर वाइट को अपनी टीम में, डंकली को अपनी टीम में ग्रैंड लीग में प्रेफरेंस दे सकते हैं। स्मॉल लीग में हल्का सा रिस्क बन जाएगा। कैथरीन ब्रंट की बात करें, टीम अगर पहले बॉलिंग करती है तो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी, क्योंकि ये बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेती हैं, ये आपको बॉलिंग के साथ बैटिंग से भी पॉइंट्स दे सकती हैं। और स्टार्टिंग में ब्रंट और श्रबसोल जो है अगर बॉल स्विंग होता हुआ नजर आ जाए तो यहाँ पर रेचल हेन्स को या इवन हेली को तंग कर सकती हैं।
एक्लेस्टोन की बात करें तो ये टीम में आपके होने चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, अपने कोटा के 10 ओवर पूरे करने वाली हैं और विकेट निकाल लेती हैं यूजुअली। सो एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं आपकी टीम में होनी चाहिए। ए श्रबसोल मुझे लगता है इस मैच की अगर आप रिस्क लेना चाहते हो सो यहाँ पर श्रबसोल जो है ना काफ़ी अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी है। बात है रिस्क लेने की, आप लेना चाहते हो या नहीं, क्योंकि ये खिलाड़ी जब चलती है ना ये गुच्छों में विकेट भी ले जाती है। सो अगर यहाँ पर इंग्लैंड की पहले बॉलिंग आती है ना तो आप श्रबसोल को ट्राई ज़रूर ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग में भी, और ग्रैंड लीग में तो जरूर ट्राई कर लेना। केट क्रॉस की बात करें, केट क्रॉस जो है डिसेंट प्लेयर हैं, आपको लोअर ऑर्डर में बैटिंग से भी ये थोड़े बहुत रन करके दे सकती हैं और इंग्लैंड पहले बॉलिंग करती है सो आप तब ट्राई कर सकते हो। सेकंड इनिंग में उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। बात करें इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की, सो यहाँ पर दो खिलाड़ी जो आपकी टीम में होनी होनी चाहिए वो यहाँ पर है हेदर नाइट और यहाँ पर नेट सिवर, ये दोनों तो आपकी टीम से होने ही चाहिए। यहाँ पर एक्लेस्टोन जो है, ये तीन आप कह लो कि आप स्मॉल लीग जा रहे हो सो इन तीन के बिना अगर आप जाओगे सो आप काफ़ी बड़ा रिस्क ले रहे हो, सो ये तीनों आपके पास होनी चाहिए। यहाँ पर और अगर बात करें इंपॉर्टेंट की, सो यहाँ पर ब्रंट अच्छी ऑप्शन है और यहाँ पर टैमी ब्यूमोंट जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है उन वो भी एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगी। यहाँ पर अब बात कर लेते हैं बेस्ट डिफरेंशियल खिलाड़ी कौन से रहने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी हद तक लोगों की सेम टीम बनती है, लेकिन अगर ऐसे प्लेयर की बात करूँ जिनको लोग ध्यान नहीं दे रहे और वो अच्छा कर सकते हैं, तो यहाँ पर टैमी ब्यूमोंट इंपॉर्टेंट है, ओपन करती हैं, तो एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर है। अगर इंग्लैंड यहाँ पर पहले बॉलिंग करता है तो श्रबसोल को आप कंसिडर जरूर कर सकते हैं। मेगन स्कूट को ये एक विकेट टेकर बॉलर है, काफी लोग इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं ड्यू टू क्रेडिट प्रॉब्लम, लेकिन इंपॉर्टेंट है। बेथ मूनी पर कोई ध्यान नहीं देगा, लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो आप बेथ मूनी को अपनी टीम में ले सकते हैं। Small league captain vice captain की बात करें तो यहाँ पर नेट सिवर, पेरी और मैगराथ, यही तीनों का स्मॉल लीग में आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलने वाला है। लेकिन कोई डिफरेंशियल और अच्छी पिक चाहते हो तो लेनिंग और यहाँ पर हेदर नाइट दोनों टीम की कैप्टन है और दोनों में पोटेंशियल है शतक शतक लगाने वाली। सो इन दोनों को आप स्मॉल लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो और ग्रैंड लीग में ना दोनों को साथ भी कैप्टन वाइस कैप्टन आप करके एक कॉम्बिनेशन बना के देख सकते हैं। बात करते हैं grand league captain vice captain की, सो एलिसा हीरी हीली यहाँ पर यहाँ पर जे जोनेसन और रेचल हेन्स जो हैं आप captain vice captain grand league में कर सकते हैं। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास दो ऑप्शन हैं, यहाँ पर हीली हैं, जोन्स हैं। रेड माइने खेलने के चांस कम है, सो यहाँ पर हीली और जोन्स आ जाएंगे। सो मैं यहाँ पर हीली के साथ जा रहा हूँ, ओपन करती हैं और काफ़ी अटैकिंग खिलाड़ी है, प्लस विकेट कीपिंग के पॉइंट्स दे देंगी। यहाँ पर जोन्स को भी आप कंसीडर कर सकते हो, बुरी पिक नहीं है क्योंकि विकेट कीपिंग प्लस आपको लोअर ऑर्डर में अच्छी बैटिंग करके दे देंगी। सो आप दोनों के साथ भी जा सकते हैं। मैं यहाँ पर हीली के साथ गया हूँ। बैटिंग सेक्शन में जो दो खिलाड़ी हमारे पास होनी ही होनी चाहिए वो है हेथर नाइट और यहाँ पर मेग लैनिंग। यहाँ पर बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में और अच्छे ऑप्शंस क्या है। सो यहाँ पर डैनी वाइट सिलेक्शन हाई है लेकिन बैटिंग काफी नीचे करती है, सो रन्स कर सकती हैं लोअर ऑर्डर में, शायद चांसेस हैं कि बैटिंग आ जाएगी, बट फिर भी मैं इन्हें इतनी प्रेफरेंस नहीं दे रहा हूं, इवन दो मुझे प्लेयर काफी अच्छी लगती हैं और टी ट्वेंटी में इंपॉर्टेंट खिलाड़ी भी हैं, बट वनडे में मैं उतना ज़्यादा इन पर ट्राई नहीं करूंगा क्योंकि काफ़ी नीचे बैटिंग करती हैं।
बेथ मूनी की बात कर लेते हैं। बेथ मूनी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, अच्छे रन कर लेती हैं अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है, सो आप इनको लेकर चल सकते हैं। टैमी ब्यूमोंट सिलेक्शन बहुत ही कम है क्योंकि इनका क्रेडिट हाई है, तो सत्ताईस परसेंट सिलेक्शन है, लोग ट्राई नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर ब्यूमोंट और विनफील्ड देखो ओपन करेंगी इंग्लैंड के लिए, छह परसेंट और सत्ताईस परसेंट सिलेक्शन है बस। दोनों को ग्रैंड लीग में एक साथ एक ही टीम में एज अ नॉर्मल प्लेयर आप लेकर जाओगे और ये दोनों अच्छा कर जाती हैं, सो आपकी टीम की ना रैंक बहुत अच्छी हो जाएगी, सो आप ऐसा कंसिडर कर सकते हैं। और यहाँ पर हेन्स है जो ओपन करेंगी और सिलेक्शन अभी कम है, लेकिन मुझे लगता है मोस्टली लोग काफ़ी हद तक इनको लेकर आने वाले हैं। डंकली हैं यहाँ पर जो काफ़ी नीचे बैटिंग करती है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, रिस्क रहेगा लेने में, अगर चाहो तो ले सकते हो, लेकिन रिस्क जरूर रहेगा। लेकिन उससे बेटर मुझे लगता है विनफील्ड को आप ट्राई कर सकते हो अगर रिस्क लेना ही है तो। सो अभी के लिए यहाँ पर दो प्लेयर को लेकर चलते हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। सो जो तीनों खिलाड़ी हैं जो आपकी टीम में होनी होनी चाहिए, वैसे यहाँ पर सिवर हैं, मैग्राथ हैं और एलिसा पेरी हैं, तीनों ही काफ़ी अच्छी ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन की भी। यहाँ पर अगर और कोई ऑप्शन की बात करें तो कैथरीन ब्रंट काफ़ी अच्छी ऑप्शन है, सिलेक्शन कम है, अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करती है तो ब्रंट को आप ले सकते हो क्योंकि ये बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन कर देती हैं, प्लस ये काफ़ी अच्छी बॉलर है, मेडन्स भी फेंकती हैं और विकेट भी निकाल सकती हैं। गार्डनर खेलेगी नहीं और कोई के खेलने के चांसेस कम है। अब आ जाते हैं बॉलिंग सेक्शन में। तो यहाँ पर जो दो ऑप्शन आपको लेकर चलने हैं वो एक्लेस्टोन और जोनेसन, दोनों ही टीम की इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, तो यहाँ पर दोनों ही काफ़ी अच्छे ऑप्शन आ जाते हैं। सो ये अभी के लिए ये जो एट आपको मैंने आठ ऑप्शंस दिखाए हैं ये मोस्टली आपको हर किसी की टीम में देखने को मिलने वाले हैं। सो ये और आपकी टीम में होने भी चाहिए मोस्टली। आप इन आठ प्लेयर को ग्रैंड लीग में भी लेकर चल सकते हैं और बाकी के दो से तीन प्लेयर को आप रोटेशन कर सकते हैं, आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आठ प्लेयर तो आ गए। अब जो गेम आएगा ना वो लास्ट के तीन प्लेयर का है। सो पहले तो बैटिंग सेक्शन में चल लेते हैं अब, क्योंकि क्रेडिट की भी प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो गई है। हमारे पास जो है पच्चीस क्रेडिट ही बच रहे हैं। सो यहाँ पर डैनी वाइट है, बूनी को मूनी को लेंगे सो बिल्कुल ही क्रेडिट खत्म हो जाएगा। यहाँ पर ब्यूमोंट को तो ले ही नहीं पाएंगे ड्यू टू क्रेडिट इशू। यहाँ पर फिर विनफील्ड और रेचल हेन्स ही जो है काफी अच्छी जो ऑप्शन लग रही हैं। सो मैंने यहाँ पर हेन्स को अभी के लिए ले लिया है। अब आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में कैथरीन ब्रंट है जिनको ले सकते हैं, लेकिन क्रेडिट का इशू आएगा सो यहाँ पर नहीं ले पाएंगे उनको। अगर आप चाहो तो आप किसी एक ऑलराउंडर को ड्रॉप करके क्रेडिट मेंटेन कर सकते हो, लेकिन वो काफी रिस्की हो जाता है। सो बॉलिंग सेक्शन में अब हमारे पास दो प्लेयर हम ले सकते हैं। यहाँ पर मेगन स्कूट को मैं नहीं ले पाऊंगा क्योंकि क्रेडिट इशू यहाँ पर आ रहा है, जिसके चलते मैं इनको नहीं ले पा रहा हूँ। सो मैंने यहाँ पर अभी के लिए क्या किया है, यहाँ पर मैंने ए श्रबसॉल को ले लिया है और अब एट क्रेडिट में हमारे पास ऑप्शन बच रहे हैं। सो वेलिंगटन के खेलने के चांसेस कम है, यहाँ पर किंग और कैरी खेल सकती हैं, तो मैं यहाँ पर किंग के साथ गया हूँ। ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। इसमें एक से दो चेंजेस आप कर सकते हैं और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। सो वहां पर मैं आपको जो कोई भी चेंज होगा वो बता दूंगा और इवन रात वाले मैचेस भी वहीं पर कवर होंगे। सो टेलीग्राम पर जुड़ जाना है।
कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो तीन जो बेस्ट ऑप्शन है ऑलराउंडर में है, पेरी है, सिवर है, मैग्राथ है, कुछ अलग करना है सो हैथर नाइट और मैकलेनिंग के साथ जा सकते हो। मैंने कैप्टनशिप जो दी है दी है वो नेट सिवर को, वाइस कैप्टन मैं मैग्राथ के साथ गया हूँ। आप यहाँ पर तीनों जो है पेरी, सिवर और मैग्राथ तीनों ही अच्छी हैं, आप तीनों को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम, इसमें एक से दो चेंजेस हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टॉस। सो आपको टेलीग्राम पर जुड़ जाना है। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो, उससे पहले मैं आपको Fan2play ऐप की टीम दिखा देता हूं। यहां पर कोई क्रेडिट का इशू नहीं आने वाला है। सो, मैंने यहां पर क्या किया है, मैंने यहां पर टैमी ब्यूमोंट को लेकर गया हूं और यहां पर मेरे पास आ, मेगन स्कूट भी आ गई हैं और यहां पर जेस जोनेसन है। सो, ये मेरी टीम बन रही है जहां पर क्रेडिट इशू नहीं होने वाला है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, FORTUNE रेफर कोड है। लीडर बोर्ड जरूर खेल लेना क्योंकि काफ़ी कम कॉम्पिटिशन उसमें देखने को मिलेगा, क्योंकि मोस्टली लोग जो है वो सारे मैचेस नहीं खेलने वाले हैं। आप ईजिली अच्छी रैंक ला सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE इसका रेफर कोड है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो मैंने दो ग्रैंड लीग टीम्स बनाई है, आप मल्टीपल टीम्स भी बना सकते हैं। और वुमेन्स मैचेस में स्पेशली आप क्या कर सकते हो, अगर आप मल्टीपल टीम बनाते हो, अगर आप ये हो कि आपके ऊपर यार ग्रैंड लीग मुझे इस टूर्नामेंट में लगानी ही लगानी है, सो आप क्या करो, आप मल्टीपल टीम्स के साथ कैप्टन एक रखो, क्योंकि यहाँ पर जो है मोस्टली कैप्टन वाली परफॉर्मेंस के आपके पास तीन चार ऑप्शन ही होते हैं जो मैच में देते हैं। ये वाला एक अच्छा मैच है जिसमें आ, सारे प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन मोस्टली मैचेस में आपके पास एक से दो प्लेयर ही होते हैं जो मेजोरिटी ऑफ टाइम में वही अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं। सो आप क्या कर सकते हो, आप जो ग्रैंड लीग में अगर आप एक सेफ कैप्टन पकड़ लो तीनों ऑलराउंडर में से जो बताए हैं, और आप मल्टीपल टीम से उन्हें कैप्टन बना सकते हो, ऐसा आप और डिफरेंट कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर मैंने ग्रैंड लीग की दो टीम बनाई है। एक टीम में मैंने एलिसा हीली को कैप्टन रखा है, जो मैंने बताया था आपको कि जब चलती हैं बड़ी इनिंग खेल सकती हैं। सो मैंने इनके साथ यहाँ पर आ, लिया है। सो यहाँ पर ब्यूमोंट भी आ गई है, हेथर नाइट भी आ गई है, एक्लेस्टोन है। सो ये एक मेरी टीम बन गई है इसमें, क्योंकि मैंने यहाँ पर ड्रॉप कर दिया है एलिसा पेरी को। सो जैसे ही उनको ड्रॉप किया सो क्रेडिट का इशू खत्म हो जाता है। और अगर यहाँ पर हीली चल जाती है तो मुझे लगता है काफी अच्छी रैंक ये ला सकती है टीम। टीम टू की बात कर लेते हैं। अगेन ये काफ़ी अच्छी टीम नजर आ रही है। यहाँ पर देखो मैकलेनिंग कैप्टन है और हेथर नाइट दोनों टीम की कैप्टन्स हैं और दोनों को ही मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन रखा है क्योंकि दोनों बेस्ट बैटर हैं और अच्छे विकेट पे अच्छे रन कर सकती हैं। यहाँ पर हेन्स आ गई हैं, हीली हैं, यहाँ पर यहाँ पर चारों ऑलराउंडर रखे हैं मैंने और जोनेसन, श्रबसोल और अलाना किंग को मैंने रखा है। सो ये मेरी दो ग्रैंड लीग की टीम रहेगी, ये मेरी स्मॉल लीग की टीम रहेगी। आपको फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आप किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन बनाने वाले हो, क्योंकि गेम काफी हद तक वही डिसाइड करेगा। सो कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, Telegram Channel पर जुड़ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में, साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। Thank you guys.